ऐसे ही का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है, पैसा ही माल है।
नमस्कार, मैं हूँ शुभम शंखधर, आप देख रहे हैं Money Central का 500वां एपिसोड। जी हां, ये यात्रा 500 एपिसोड तक पूरी कर चुके हैं आप, मैं और मेरे साथ स्टूडियो में शामिल हैं अंशुमान जी इस शो में फिर से। सर, 500 एपिसोड में मैं बदला, एंकर तो बदले, आप नहीं बदले, इस बात की आपको बहुत बधाई और बहुत सारी बधाई मेरे पीसीआर के साथियों को, मेरे कैमरा के साथियों को, मेरे प्रोड्यूसर्स की टीम को, हम सब लोगों को बहुत सारी बधाई। इस 500 एपिसोड के उत्सव को, मौके को हम सेलिब्रेट करेंगे, आगे इस पर हम चर्चा करेंगे, बात करेंगे, लेकिन शुरुआत चाहे 500वां हो, चाहे पहला हो, चाहे 50वां हो, खबर से ही करते हैं। तो आज की बड़ी खबरें कौन सी हैं उसके लिए देखिए आप ऑन द शो. शुरुआत monsoon की एक खबर के साथ। क्या monsoon तक दिखेगा el nino का असर? el nino पिछले साल जाने वाला था, नहीं गया, थोड़ा डिले हुआ और हुआ। अब ये कहने लगे कि अब जो अगला monsoon भी आएगा ना, उस तक पर el nino का असर दिख सकता है। monsoon मतलब वो जून जुलाई, जुलाई से जो monsoon आता है, वहां तक el nino का असर दिख सकता है। सबको मिलेगा कैशलेस इलाज, ये दूसरी बड़ी खबर है, बड़े काम की खबर है। अगर ऐसा हो जाए जैसा लिखा है कागज पर, अगर ये कागज पर लिखा लिखे कानून जमीन पर उतर जाए तो बल्ले ही बल्ले। सोचिए कि देश के हर अस्पताल में, हर बीमा में कैशलेस इलाज मिलेगा। गिफ्ट सिटी में होगी इंटरनेशनल लिस्टिंग। भारत के गिफ्ट सिटी में अब कोई भारत की कंपनी अगर चाहे कि उसको अमेरिका के स्टॉक मार्केट में लिस्ट होना है, चाहे कि जापान के स्टॉक मार्केट में लिस्ट होना है, तो गिफ्ट सिटी उसकी ये मदद करेगा कि उसको इंटरनेशनल लिस्टिंग के लिए सुविधाएं मुहैया कराएगा। दिन की बड़ी खबर शुरू होगी SIP से। ये खबर दिखने में आपको जितनी छोटी लग रही है, ये उतनी ही बड़ी खबर है। क्यों टूट रही SIP? जी हां, SIP से जितना पैसा आ रहा है उसके लगभग 3 गुना पैसा अब SIP टूट कर बाजार से निकल रहा है। बाजार में तो इतनी मुनाफा वसूली नहीं आई, लेकिन ऐसा हो क्यों रहा है? Money9 के सर्वे ने भी कुछ कुछ ऐसा ही बताया था। दिन की बड़ी खबर में ये डिस्कस करेंगे। पेंशन पर Jharkhand में हुआ नया प्रयोग, क्या प्रयोग हुआ, क्या मायने हैं इसके, ये सब कुछ जानेंगे दिन की दूसरी बड़ी खबर में। और बजट की सीरीज चल रही है, बजट का कवरेज जारी है, तो आज आप मिलेंगे एक छोटे उद्यमी से। जो छोटे उद्यमी हैं, ये दिल्ली एनसीआर की एक फैक्ट्री है इनकी, जहां पे ये टी शर्ट्स बनाते थे। तो टी शर्ट बनाते थे, उसको एक्सपोर्ट भी करते थे, बड़े एक्सपोर्टर्स के इनको ऑर्डर मिलते थे। तो निर्यात की जो चटकन है, जो गिरावट है, उससे इनकी भी फैक्ट्री दिख रही है। ये कौन सी गारंटी चाहते हैं इस बजट से, चुनावी बजट से, आप कहिए कि गारंटियों वाले बजट से, आज हम इसको समझेंगे और इस पर चर्चा करेंगे। लेकिन शुरुआत एक और नई खबर के साथ जो इस ऑन द शो में नहीं थी, वो खबर है गेहूं की। सरकार ने सरकारी गोदामों से खुले बाजार में बेची जाने वाले गेहूं की मात्रा को बढ़ाने का फैसला लिया है। अगली नीलामी 5 लाख टन गेहूं को बेचने के लिए रखी जाएगी, जिस पर कंपनियों से बोली लगाने को कहा गया है। अब तक जो नीलामियां हुई उनमें बिक्री के लिए 4.5 लाख टन गेहूं रखा गया था। सर, क्यों बढ़ानी पड़ी ये लिमिट नीलामी की?
सरकार को दिखाई दे रहा है कि लगातार अनाज की कीमतों का दबाव आटे और आट, और आटे से बने उत्पादों पर दिख, पर दिख रहा है और ये बड़ी बड़ी वजह है कि गेहूं का स्टॉक कम होने के बाद भी इस उम्मीद में कि इस फसल से सरकार के भंडार में पर्याप्त गेहूं आ जाएगा, कीमतों पर नियंत्रण करने के लिए सरकार को बाजार में दखल देना पड़ रहा है। अब आप कहेंगे कि ऐसा काम तो पहले भी हुआ था, सरकार ने दखल पहले भी दिया था, कीमतों पर असर नहीं हुआ। हाँ, ये स्वाभाविक बात है कि बाजार में मांग और आपूर्ति में जो अंतर दिखाई दे रहा है उसके कारण सरकार की खुली बिक्री से कीमतों में गेहूं की कीमतें और गेहूं से बनने वाले उत्पादों की कीमतों पर कोई बड़ा असर नहीं पड़ा है, लेकिन मिलर्स को गेहूं मिल सके इसलिए अब साढ़े चार लाख टन की जगह पाँच लाख टन के की अगली रिलीज बाजार में ओपन मार्केट में की जाएगी। आ, इसी के साथ जब तक ये रिलीज जाएगी तब तक बाजार में नई खरीद आने का या नई नई फसल आने की संभावना भी बनने लगेगी।
मौसमी घटनाक्रम el nino की वजह से जनवरी के दौरान बरसात की कमी देखी जा रही है। साथ में पहाड़ों पर इस बार बर्फबारी भी बहुत कम है। आशंका यहाँ तक है कि el nino की वजह से आगे चलकर खरीफ सीजन पर भी मार पड़ सकती है। इस बीच मौसम विभाग का मानना है कि इस बार el nino का असर monsoon के शुरू होने से पहले खत्म हो जाएगा। सर, आपको लगता है मौसम विभाग तो हमेशा कहता तो ऐसा ही है, होता कुछ और है, क्या el nino का असर monsoon तक दिख सकता है?
अब शुभम, दिल्ली और उत्तर प्रदेश के लोग अगर इसे देख रहे हैं तो उनको लग रहा होगा कि काफ़ी सर्दी है और काफ़ी ठंड है और उसे महसूस कर रहे होंगे, लेकिन el nino ने इस बार बहुत गहरा असर किया भारत के पर्यावरण पर। पहाड़ों पर इस बार बर्फबारी नहीं हुई। जो लोग पहाड़ों की खबरों से, से राबिता रखते हैं उसके बारे में जानते हैं, उन्हें पता होगा कि इस बार देश के अधिकांश हिस्सों में उतना बर्फ, उतनी बर्फबारी नहीं हुई जितनी संभावना थी और यही खतरा था el nino के असर का। दूसरी चीज़ है कि जो औसत तापमान गेहूं की फसल के लिए चाहिए था, जितना मॉइस्चर, जितनी नमी गेहूं की फसल के लिए चाहिए थी, वो रबी की फसल को नहीं मिली और हम धीमे धीमे अब आ, आ, सर्दियों के उत्तरार्ध की तरफ आ गए और अब तापमान बढ़ने की प्रक्रिया यहाँ से शुरू होती है। और तीसरी और महत्वपूर्ण बात यह, मौसम विभाग ने यह कहा कि el nino का असर जून तक खत्म हो जाएगा। हालांकि मौसम विभाग ने इससे पहले भी बहुत सारी बातें पिछले साल कही थी, उनको आपको एक चुटकी नमक के साथ लेना चाहिए। लेकिन अगर el nino का असर अगले monsoon को भी प्रभावित करता है, यानी जो monsoon मई जून से बनना शुरू होता है, अगर उसका असर वहां तक जाता है तो फिर ज़्यादा चुनौतीपूर्ण परिस्थिति बनेगी। हालांकि अभी el nino के अगले monsoon के असर को लेकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर से एजेंसियों के आकलन आने नहीं शुरू हुए हैं, लेकिन उम्मीद ये जाहिर की गई है, आ, मौसम विभाग को उम्मीद है कि शायद मई जून तक जाकर el nino न्यूट्रल हो जाएगा। लेकिन मई जून तक कितनी गर्मी होगी और उसका क्या असर होगा, हम इसे आप आ, इसकी जानकारी आपके पास लाते रहेंगे, क्योंकि भारतीय फसल के लिए el nino का ये चक्र कम से कम दो फसलों को तो प्रभावित कर चुका है, तीसरी फसल पर भी इसका खतरा मंडरा रहा है।
जनरल और हेल्थ बीमा देने वाली कंपनियों ने तय किया है कि वे पॉलिसी होल्डर को किसी भी अस्पताल में कैशलेस बीमा की सुविधा उपलब्ध कराएँगी, चाहे अस्पताल बीमा कंपनियों की लिस्ट में हो या ना हो। ये सुविधा 25 जनवरी से लागू कर दी गई है। अब पॉलिसी होल्डर अपनी मर्जी के किसी भी अस्पताल में जाकर हेल्थ इंश्योरेंस के तहत कैशलेस सुविधा का फायदा उठा पाएंगे। सर, ये खबर सुनने में बहुत अच्छी है, राहत वाली खबर है, लेकिन ये संभव होगा?
बड़ा मुश्किल है अभी इसका इसका तजुर्बा सामने आएगा तो हमें समझ में आएगा। भारत में अभी औसतन केवल 60 percent health insurance holder cashless की सुविधा, पूरी तरह कैशलेस की सुविधा हासिल कर पाते हैं। पूरी तरह कैशलेस और अगर पार्शियल पेमेंट के साथ किया जाए तो थोड़ा नंबर ज़्यादा बड़ा हो जाता है, जिसमें कि थोड़ा पेमेंट आपको हॉस्पिटल के लिए करना पड़ता है। लेकिन अब यह फैसला किया गया कि कैशलेस एवरीवेयर होना चाहिए, किसी भी अस्पताल में जाकर आपको कैशलेस की सुविधा मिल सके। अस्पताल इस बात के लिए तैयार होंगे क्या? कंपनियां इसके लिए कितना प्रीमियम वसूलेंगी और कंपनियां इसके लिए अपनी मौजूदा पॉलिसी में क्या फेरबदल करेंगी, देखना होगा। इसकी उल्टी गिनती 25 जनवरी यानी आज से शुरू हो रही है। अगले तीन महीने चार महीने में पता चलेगा कि कितने लोगों ने, कितने हेल्थ इंश्योरेंस होल्डर्स ने जाकर हॉस्पिटल में अपने अपना इलाज कैशलेस से कराया। यदि आपको कैशलेस सुविधा मिलती है, नहीं मिलती है, आप Money9 के इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, अपने सवाल लिखिए, अपने जवाब लिखिए, अपनी टिप्पणियां लिखिए, अपने बताइए, हमें बताइए, हमें जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर कंपनियां और बीमा नियामक अपने इस वादे पर कितना खरे उतरे हैं।
डिपॉजिट घटने और कर्ज की मांग बढ़ने की वजह से भारतीय बैंकिंग व्यवस्था में लिक्विडिटी रिकॉर्ड निचले स्तर पर पहुंच गई है। बुधवार को लिक्विडिटी की कमी 3.4 लाख करोड़ रुपए तक पहुंच गई, जो अब तक का रिकॉर्ड स्तर है। हाल के दिनों में सरकार की तरफ से खर्च बढ़ने की वजह से बैंकों में लिक्विडिटी की कमी दर्ज की गई है। सर, आरबीआई अब इसको कैसे टैकल कर सकता है, क्या कुछ कर सकता है, दखल दे सकता है?
ये फिर आखिरी तिमाही है और आखिरी तिमाही में लिक्विडिटी का क्रंच बैंकों में दिखाई दे रहा है। बैंकों के पास पर्याप्त संसाधन उपलब्ध नहीं है जिसके जरिए वो फंड कर सकें और इसका इसका एक बड़ा असर हमें आने वाले समय में ब्याज दरों में कमी की जो संभावना है उनके टूटने पर या उनके धूमिल होने के तौर पर दिखाई देगा। बैंकों के पास चूंकि सरकार को भी इस आखिरी क्वार्टर में खर्च के लिए पैसा चाहिए, चुनाव भी करीब है और उसके लिए भी पैसे पैसे की ज़रूरत है। अर्थव्यवस्था में अब बैंकों के पास पर्याप्त लिक्विडिटी नहीं है और शायद रिजर्व बैंक को अपनी वो खिड़कियां खोलनी पड़ेंगी जिन खिड़कियों से जरिए जो वीआरआर की खिड़कियां हैं या बाकी जो रास्ते हैं जिनके जरिए वो बैंकों को अतिरिक्त लिक्विडिटी उपलब्ध कराते हैं। और इसका असर अब बैंकों के बीच का जो कारोबार है या जिन इंटर बैंक मार्केट है जिसमें एक बैंक दूसरे बैंक को कर्ज देता है, इसके कॉल रेट्स में दिखाई दे रहा है। 6.85% का ओवरनाइट कॉल रेट बुधवार को दर्ज किया गया। ये आंकड़ा आपके लिए जानना इसलिए जरूरी है क्योंकि रिजर्व बैंक की रेपो रेट से भी ज़्यादा था। रिजर्व बैंक की जो रेपो रेट है 6.50, उससे ज़्यादा ओवरनाइट कॉल रेट था बुधवार के बाजार में, जो बैंकों के बीच आपस में में लिक्विडिटी संभालने के लिए लेन देन किया जाता है।
गुजरात के गिफ्ट सिटी में स्थित इंटरनेशनल फाइनेंस सर्विस सेंटर में मौजूद विदेशी एक्सचेंजों में भारतीय कंपनियों की लिस्टिंग का रास्ता साफ हो गया है। बुधवार को केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने गिफ्ट सिटी की इंटरनेशनल एक्सचेंजों पर भारतीय कंपनियों की लिस्टिंग को अनुमति दे दी है। इस कदम से भारतीय कंपनियों में विदेशी निवेश को बढ़ावा मिलेगा। सर, क्या कुछ कहा गया, क्या कुछ बदलेगा इसके बाद?
गिफ्ट सिटी को इसी पर्पज से लाया गया था कि भारतीय कंपनियों को अगर विदेशी एक्सचेंजेस में कारोबार करना हो तो उन्हें उन्हें सूचीबद्ध होने की सुविधा मिले और इसकी तैयारी की जा रही थी। करीब दो हफ्ते पहले सरकार की तरफ से इस बात का संकेत भी दिया गया था कि इसके नियम नए सिरे से लागू किए जाएंगे। अब विदेशी निवेशकों को जो, जो, जो महत्वपूर्ण फायदे इसके दिखाई देंगे वो ये कि जो विदेशी निवेशक गिफ्ट सिटी से काम कर रहे हैं उनको कैपिटल गेंस टैक्स नहीं देना होता, क्योंकि ये एक तरीके की ऑफशोर ट्रेडिंग होती है। इससे उनको बेहतर रिटर्न मिलने की संभावना होती है। और जो कंपनियां, भारत की कंपनियां विदेशी बाजारों से पैसा उगाना चाहती हैं वो भारत के गिफ्ट सिटी को ऑफशोर डेस्टिनेशन मानकर यहां से सूचीबद्ध करा सकेंगी। लाइन भी है कुछ कंपनियों की, जो कंपनियां शायद इस खिड़की का लाभ उठाकर अंतर्राष्ट्रीय बाजार में अपनी लिस्टिंग कराएंगी। आ, को, आ, इसके लिए एक अलग से गाइडलाइंस जारी होंगी। आ, सेबी और कॉर्पोरेट अफेयर्स मिनिस्ट्री का अप्रूवल लेना पड़ेगा। घरेलू कंपनियों को ये निर्धारित करना पड़ेगा कि उन ज्यूरिडिक्शंस के साथ ट्रेड ना करें जहां पर पारदर्शिता की समस्या है। लेकिन भारतीय कंपनियों के गिफ्ट सिटी के जरिए विदेश में लिस्टिंग का रास्ता अब खुल गया है।
विश्व व्यापार संगठन यानी डब्ल्यूटीओ की अगले महीने अबू धाबी में होने वाली बैठक के दौरान भारत की तरफ से अपने अनाज कार्यक्रम को सुरक्षित करने के लिए तो प्रयास किया जा रहा है, साथ में विकासशील देशों में मछुआरों को दी जाने वाली सब्सिडी के समर्थन में भी भारत उतर सकता है। मछुआरों को दी जाने वाली सब्सिडी के खिलाफ विकसित देश हमेशा से आवाज उठाते रहे हैं। भारत क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है?
डब्ल्यूटीओ में को, को लंबा अरसा बीत गया और अब डब्ल्यूटीओ की बैठक फिर अचानक कुछ महत्वपूर्ण एजेंडों के साथ अबू धाबी में होने जा रही है। तो लगभग एक दशक बीता, डब्ल्यूटीओ से कोई बड़ा फैसला निकल कर नहीं आया, कोई बड़ी सहमति नहीं बनी और आ, दुनिया में बड़े व्यापार समझौते हुए और जो आ, और दुनिया एक तरह से व्यापार समझौतों के मामले में बिखर गई। दो महत्वपूर्ण चीजें इस डब्ल्यूटीओ की बैठक में, एक भारत की तरफ से अनाज समझौते वाली बात हम आपको लगातार बता रहे हैं, उसी रोशनी में ये बात भी डब्ल्यूटीओ के एजेंडे में आई है कि डब्ल्यूटीओ के नियम लागू करने का जो तरीका है वो कैसे बदला जाए। डब्ल्यूटीओ के फैसले बाइंडिंग होते हैं, ये माना जाता है कि डब्ल्यूटीओ के फैसलों को लागू करना सदस्यों के लिए अनिवार्यता है। इसे लेकर किस्म किस्म की राय आ, मीटिंग के अंदर या डब्ल्यूटीओ की बैठक के अंदर उभर कर आ रही है। भारत का कहना यह है कि इस मामले में दो स्तरीय सिस्टम बनाया जाना चाहिए, इंडिपेंडेंस भी दी जानी चाहिए, आज़ादी भी दी जानी चाहिए सदस्यों को फैसले लागू करने की, और बाइंडिंग व्यवस्था भी की जानी चाहिए। आ, अमेरिका और बाकी देशों का कहना है कि आ, इस व्यवस्था में थोड़े और बदलाव करने की ज़रूरत है जिससे कि लंबे समय तक इन फैसलों की मान्यता बनी रहे जो डब्ल्यूटीओ में, में लिए जाते हैं। अब यहाँ दुविधा सबसे बड़ी ये है शुभम कि डब्ल्यूटीओ एक ऐसी सहमति का मंच था जहां उसके फैसले लागू करने के लिए सबके की अनिवार्यता सबके लिए थी। आगे क्या होता है, क्या डब्ल्यूटीओ अपनी शर्त को कम करेगा, क्या देशों को अप, अपनी मर्जी के मुताबिक फैसले लागू करने की छूट देगा? ये एक महत्वपूर्ण बदलाव होगा और अगर ऐसा होता है तो डब्ल्यूटीओ के ढांचे में कुछ बड़े शिफ्ट या कुछ बड़े परिवर्तन हमें दिखाई देंगे।
आगे बढ़ते हैं दिन की सबसे बड़ी खबरों की तरफ। Mutual funds में किया गया निवेश लंबी अवधि में फायदा देता है, लेकिन भारत में कई निवेशक ऐसे हैं जो समय से पहले ही अपना निवेश खींच लेते हैं। बीते दिसंबर के दौरान म्यूचुअल फंड निवेशकों ने नेट 11,140 करोड़ रुपए का निवेश SIP से निकाला है। माना जा रहा है कि शेयर बाजार में रिकॉर्ड तेजी के बाद म्यूचुअल फंड निवेशकों ने मुनाफा वसूली के चलते अपना निवेश निकाला है। दिसंबर के दौरान शेयर बाजार में म्यूचुअल फंड निवेश SIP के जरिए 6,470 करोड़ रुपए का हुआ, निकाला 17,000 करोड़ से ज्यादा गया। सर, क्या बता रहा है निवेशकों का ये रुख?
ये रुख जिस पर हम पहले भी आपसे चर्चा करते रहें, ये आकर आप म्यूचुअल फंड निवेशक हैं तो इस खबर को बेहद ध्यान से समझिए। मुझे कहीं ना कहीं ऐसा महसूस हो रहा है कि बाजार की तेज उतार चढ़ाव के साथ शुभम अब धीमे धीमे म्यूचुअल फंड निवेशक भी शेयर निवेशकों को, स्टॉक निवेशकों को मिमिक करने लगे हैं। और ये दिखाई दिया कि जैसे ही बाजार में कुछ गिरावट या करेक्शन आना शुरू हुआ, आ, वो दौर था तीन चार महीने पहले जब हमने स्मॉल कैप और मिड कैप इंडेक्स में बड़ी बढ़ोतरी देखी थी, इनके mutual funds में भी काफ़ी तेजी आई थी और निवेश आया था। और वैसे ही अब म्यूचुअल फंड के निवेशक बाजार में गिरावट के साथ इक्विटी से बाहर निकल रहे हैं। आंकड़ा आंकड़ा काफ़ी बढ़ा है, जितना पैसा आया म्यूचुअल फंड में उससे कहीं ज़्यादा पैसा लोगों ने इक्विटी से निकाल लिया।
निकल गया।
और ये ये बता रहा है कि नया निवेश तो शायद नहीं ही आया, जो पुराने निवेशक थे उन्होंने मुनाफा वसूली की है। म्यूचुअल फंड आमतौर पर छमाही सालाना मुनाफा वसूली का प्रोडक्ट नहीं है। छमाही सालाना मुनाफा वसूली का, का के आइडिया के साथ म्यूचुअल फंड में निवेश नहीं किया जाता। म्यूचुअल फंड का फायदा आपको कंपाउंडिंग के तौर पर मिलता है और उसके लिए आपको तीन से पाँच साल का निवेश होराइजन बनाकर रखना पड़ता है। और ये एक अजीब सी परिस्थिति हमने भारतीय बाजार में देखी, जो बात हमारे Money9 के सर्वे ने भी बताई थी। बीच इस दौरान कुछ बड़े म्यूचुअल फंड कंपनियों के बड़े निवेशकों से और investment मैनेजर से हमारी बात हुई, वो भी इस बात को लेकर चिंतित हैं कि भारत के म्यूचुअल फंड निवेशक एक साल और बार बारह महीने से सोलह महीने से ज़्यादा बाजार में अपना निवेश नहीं रोकते हैं। और ये बड़ी चुनौती है म्यूचुअल फंड बाजार में अच्छे रिटर्न ना मिलने के कारण। होता इससे यह है कि जब आप बाजार से तेजी से निवेश निकाला जाता है म्यूचुअल फंड में तो उतने रिटर्न्स नहीं मिलते जितने रिटर्न्स की अपेक्षा होती है, और इससे फिर म्यूचुअल फंड में निवेश को लेकर सेंटिमेंट पर असर पड़ता है।
सर, नुकसान इससे निवेशकों को क्या होता है? ठीक है, बाजार टॉप पर है, अपना पैसा निकाल लें, अगर मुनाफा हो रहा है तो उसमें समस्या क्या है?
ये निर्भर करता है कि आप Mutual Fund में निवेश दो तरह से, एक निवेश है, है कि आप किसी गोल के साथ कर रहे हैं। मैक्सिमम लोग Mutual Fund में लॉन्ग टर्म निवेश की दृष्टि से ही जाते हैं, इसी वजह से आते हैं। और जब वो जल्दी पैसा निकालते हैं तो उन्हें दो बड़े नुकसान होते हैं। एक तो उन्हें लंबे समय का जो का जो रिटर्न है वो उपलब्ध नहीं होता, जो कि कंपाउंडिंग के जरिए मिलने वाला होता है। और दूसरी बड़ी बात यह कि इससे एक पूरा का पूरा माहौल Mutual Fund में जल्दी निकल जाने का, लंबे समय तक न टिकने का बनता है। और यही वो चुनौती है जो चुनौती Mutual Fund इंडस्ट्री बाजार में महसूस कर रही है। अभी तो बाजार में थोड़ी सी गिरावट देखी हमने और उस पर ही ये भगदड़ मच गई। आप इमेजिन करो शुभम कि अगर थोड़ी गिरावट लंबी चल जाए, बाजार लगातार 200, 300, 400 पॉइंट पर डे करेक्ट होता रहे, तो फिर क्या Mutual Fund में SIP टूटने लगेंगी? क्या एकदम एग्जिट शुरू हो जाएगा? Mutual Fund के बाजार में जब इस तरह से निकासी होती है एक महीने में ग्यारह बारह हजार करोड़ रुपए की, तो निवेश जो निवेश प्रबंधक हैं उनके माथे पर पसीना आता है, क्योंकि उनके लिए बड़ी चुनौती बनती है। और एक और महत्वपूर्ण बात यह कि यहां से रेगुलेटर्स के लिए भी एक बड़ा संकेत जाता है कि क्या भारत में क्लोज एंडेड फंड्स को ज़्यादा प्रमोट करना ज़रूरी है, क्या लोगों को क्लोज एंडेड फंड में निवेश करने के लिए प्रेरित किया जाए जिससे कि वो कम से कम चार से पाँच साल वहां बने रहें और वास्तव में कंपाउंडिंग और अच्छे रिटर्न का लाभ उठा सकें। क्योंकि बाजार में जो क्लोज एंडेड फंड हैं जिनमें लोगों ने निवेश कर रखा है उनके रिटर्न्स अच्छे हैं, वहां फंड मैनेजर को लंबे समय के लिए निवेश की छूट भी मिलती है। जब आप तेजी से, से फंड से विड्रॉल शुरू होते हैं तो फंड मैनेजर की स्ट्रेटेजी भी प्रभावित होती है, उसे भी बार बार अपने निवेश के तौर तरीके बदलने पड़ते हैं।
शुक्रवार को भारतीय शेयर बाजार में एक बार फिर से मुनाफा वसूली दिखी। सेंसेक्स 400 अंकों से ज्यादा टूट गया, वहीं निफ्टी में भी 100 अंकों से ज्यादा की गिरावट दिखी। बाजार की गिरावट में बैंकिंग इंडेक्स का ज्यादा योगदान रहा, 500 अंकों से ज्यादा टूट गया बैंकिंग इंडेक्स। बैंकों में आए नतीजों के बाद से लगातार बैंकिंग शेयरों में बिकवाली दिख रही है। सर, इतनी चिंता बैंकों में क्या है?
बैंकिंग स्टॉक्स हम लगातार Money Central में बता रहे हैं कि बैंकों को लेकर बाजार में अब दबाव और चिंता गहरी दिख रही है और इसके कई सारे कारण हैं। जिस हैं, ऐसा लगता है जैसे कि बैंकिंग शेयर ही बाजार में इस गिरावट को लीड कर रहे हैं, इसकी अगुवाई कर रहे हैं, इसका नेतृत्व कर रहे हैं। बात एचडीएफसी बैंक से शुरू हुई थी, जहां एचडीएफसी बैंक के नतीजे आए और बाजार को ये दिखाई पड़ा कि बैंक का नेट इंटरेस्ट मार्जिन उम्मीदों से कम दिखाई दिया और इसके बाद एक के बाद एक बैंकों के नतीजे आना शुरू हुए और ज़्यादातर बैंकों के नतीजों में दो बेहद महत्वपूर्ण चीज़ें निकल कर आई जो बाजारों को चिंता में डालने वाली हैं। नेट इंटरेस्ट मार्जिन को लेकर हम आपको बता चुके हैं कि बैंकों के नेट इंटरेस्ट मार्जिन चार फीसदी से नीचे दिख रहे हैं ज़्यादातर बैंकों के। पर दूसरी और गंभीर और सूक्ष्म बात इसके भीतर यह थी कि बैंकों के डिपॉजिट के जो आंकड़े रिपोर्ट हो रहे हैं उसमें ज़्यादातर प्रमुख बैंकों के आंकड़े हम देखने की कोशिश कर रहे हैं लिस्ट में, ज़्यादातर प्रमुख बैंकों की जो क्वार्टर एंड क्वार्टर डिपॉजिट की ग्रोथ रेट है, यानी तिमाही आधार पर क्वार्टर की, की डिपॉजिट की ग्रोथ रेट है, वो तीन फीसदी और दो फीसदी से नीचे रह गई है। यानी तिमाही आधार पर बैंकों के डिपॉजिट्स लगातार घट रहे हैं और यही वो वजह है जिससे इस तिमाही के नतीजों के आने के बाद बैंक स्टॉक्स पर, पर, पर तेज दबाव दिखाई दिया। अगर आप ईयर ऑन ईयर ग्रोथ देखें, पिछले साल की तुलना में देखें तो आपको अच्छे नंबर दिखाई देते हैं, पर चूंकि बैंकों के की, की सेहत की तुलना तो हर तिमाही के आधार पर की जाती है और वहां ये दबाव दिख रहा है। जैसे एचडीएफसी बैंक को ही लें जो बाजार में चर्चा में, ईयर ऑन ईयर 27 परसेंट की ग्रोथ है, सत्ताईस दशमलव चौहत्तर परसेंट की डिपॉजिट ग्रोथ है, पर क्वार्टर ऑन क्वार्टर केवल दो परसेंट की ग्रोथ है, one point eight nine percent की ग्रोथ दिख रही है। तो ये बता रही है कि बैंकों में डिपॉजिट्स कम हो रहे हैं, उन्हें ब्याज दरें ऊंची बढ़ाकर डिपॉजिट्स हासिल करने पड़ रहे हैं, जिनकी बाद में सर्विसिंग मुश्किल हो जाएगी, और दूसरी तरफ क्रेडिट डिपॉजिट रेशियो पर दबाव होने के कारण उनके नेट इंटरेस्ट मार्जिन में गिरावट हो रही है। यह परिस्थिति अगली तिमाही के नतीजों तक बनी रह सकती है, इसलिए आज हमने बैंक निफ्टी में तेज गिरावट देखी। बैंकों में बिकवाली का दबाव लगातार बना हुआ है। कई प्रमुख ब्रोकरेजेस ने कई प्रमुख बैंकों को न्यूट्रल कैटेगरी में भी लिस्ट कर दिया है, यानी ये माना जा रहा है कि उन, उनकी खरीदने की सलाह फिलहाल उन्हें नहीं दी जा रही है।
Jharkhand की सरकार ने वृद्धा पेंशन के तहत दी जाने वाली पेंशन के लिए उम्र की योग्यता को घटा दिया है। अब Jharkhand में महिलाओं, आदिवासियों और दलितों के लिए 50 वर्ष की उम्र में ही पूरी पेंशन, 50 वर्ष की आयु पूरी होने के बाद ही वृद्धा पेंशन शुरू हो जाएगी। Jharkhand सरकार की इस कदम से देश में वृद्धा पेंशन को लेकर नई बहस शुरू हो सकती है। दूसरी तरफ राजस्थान में सरकार बदलने के साथ न्यू पेंशन सिस्टम यानी एनपीएस की वापसी हो गई है। भजनलाल सरकार ने पूर्व की गहलोत सरकार का फैसला पलटते हुए एनपीएस को फिर से लागू कर दिया है। गहलोत सरकार ने एनपीएस की जगह पुरानी पेंशन व्यवस्था को लागू किया था। सर, Jharkhand में जो प्रयोग हुआ ये नए तरीके का फैसला है, किस तरह असर डालेगा ये पूरे देश में?
चुनाव की तरफ बढ़ते हुए सरकारें लोक लुभावन होने के नए नए तौर तरीके ईजाद कर रही हैं। इस फैसले का मतलब समझिए, छत्तीस लाख लोग Jharkhand में ऐसे हैं जिन्हें अब पेंशन मिलेगी। वृद्धावस्था या जो बुजुर्ग होने पर पेंशन मिलती है वो साठ साल की जगह पचास साल पर मिलेगी, यानी सरकार को दस साल अतिरिक्त पेंशन के फंड्स का प्रोविजन करना पड़ेगा जो सामान्य रूप से इन लोगों को साठ साल के बाद मिलनी शुरू होती। और इस तरह से एक नया रास्ता खुल गया कि अब अन्य देशों, अन्य अन्य राज्यों में भी लोग में सरकारें इसको फॉलो करेंगी और ये कोशिश करेंगी कि वृद्धावस्था पेंशन की शुरुआत पचास साल से की जाए, जबकि रिटायरमेंट की एज साठ साल है और साठ साल के बाद ही आप बाकी सीनियर सिटीजन होने की सुविधाएं हासिल करते हैं। ये चुनौती आने वाले समय में Jharkhand और कई सारे राज्यों के लिए बनेगी जहां इसकी मांग भी उठेगी। दूसरी तरफ पेंशन को लेकर भारत की राजनीति का दोनों तरफ लुढ़कना जारी है। पिछली सरकार राजस्थान में पुरानी पेंशन लागू कर रही थी और अब नई सरकार ने जिस बात की संभावना थी अधिसूचना जारी करके पुरानी पेंशन योजना को खत्म करके नई पेंशन योजना को फिर से लागू कर दिया। पर पेंशन पर निगाह रखना जरूरी है क्योंकि पेंशन को लेकर शायद इस बार बजट में कुछ घोषणाएं की जा सकती हैं।
आगे बढ़ते हैं बजट स्पेशल कवरेज की तरफ। आज आप मिल रहे हैं एक फैक्ट्री के मालिक से। फैक्ट्री के मालिक को क्या चाहिए पहले आप ये सुनिए, फिर क्या मिल सकता है नहीं यह हम अंशुमान जी से समझेंगे।
व्यापारी केतन सरकारी बैंक के बाहर अपनी अर्जी लिए बैठे हैं। अर्जी कर्ज के पुनर्गठन की है। पीछे से पेमेंट में देरी हो रही है। किस्त चुकाने का खतरा है। यही डर उन्हें बैंक की चौखट पर खींच लाया। नोएडा में केतन की एक फैक्ट्री है। टी शर्ट बनती है उनकी फैक्ट्री में। बड़ी एक्सपोर्ट कंपनियाँ उन्हें ऑर्डर देती हैं। लेकिन इधर छह महीने से नए ऑर्डर ढीले पड़ गए हैं और पुराना पेमेंट भी। छोटे उद्योग तो वैसे ही मुनाफे की मेड़ पर चलते हैं। जरा ऊंच नीच हुई तो व्यापार की गाड़ी रपक गई। उनके पास ना बड़ी कंपनियों की तरह कीमत बढ़ाने की आज़ादी होती है, ना बाजार से पैसा जुटाने की। छोटे उद्योग तो सरकार, बैंक और बाजार के रहमो करम पर ही हैं। केतन जैसे व्यापारी इस साल सरकार से तीन गारंटियाँ चाहते हैं। पहली, सस्ते कर्ज की जुगाड़ हो जाए। ब्याज दरें ऊँची हैं, कच्चे माल की महँगाई से लागत बेहाथ हो रही। ऊँची लागत, महँगाई कर्ज के बाद मुनाफा निकाल पाना रुपए में तीन अठन्नी करने जैसा हो रहा। केतन चाहते हैं कि कोई सबवेंशन स्कीम आए। दूसरी गारंटी निर्यात से जुड़े छोटे उद्योगों के लिए। दुनिया मंदी में धस रही है तो इसका असर हर जगह पड़ेगा। निर्यात से जुड़े उद्योगों को बचाने के लिए सरकार कोई राहत दे दे तो बढ़िया रहेगा। एक्सपोर्ट के लिए सस्ता कर्ज मिल जाए, बिना कुछ गिरवी रखे कर्ज मिल सके और फंसे हुए पेमेंट के चलते अगर कोई मॉरेटोरियम यानी कि राहत मिल जाए तो कहने ही क्या। तीसरी guarantee ease of doing business की। फायर, लेबर, पोल्यूशन, ईपीएफओ समेत 30 से ज्यादा विभागों में कारोबारियों को हाजिरी देनी होती है। सरकार कुछ ऐसा कर दे कि कारोबारियों का सरकारी दफ्तरों में लगने वाला समय जो है वो बच जाए। केतन को गारंटी देना क्यों जरूरी है? क्योंकि 5 लाख करोड़ों डॉलर की अर्थव्यवस्था का सपना बिना एमएसएमई पूरा होना असंभव है। देश के एक्सपोर्ट में करीब 45 फीसद हिस्सेदारी एमएसएमई की है। देश की जीडीपी में यह क्षेत्र उनतीस फीसद की हिस्सेदारी निभाता है, यानी इनके जीते जीत है।
तो सर ये जो केतन है, छोटे व्यापारी जो टी शर्ट बनाते हैं, ये इनको दो गारंटी चाहिए। आपको क्या लगता है मौजूदा परिदृश्य में ये कह रहे हैं सस्ता कर्ज मुहैया करा दीजिए, एक ही चीज चाहिए होती है व्यापारी को कि सस्ता कर्ज उसे मिल जाए किसी तरह, और जो इनका कहना है कि निर्यात टूटा उसकी वजह से हमारी फैक्ट्री पर असर पड़ा, इसके लिए मोरेटोरियम दे दीजिए। बैंकों की स्थिति हम अभी डिस्कस कर चुके हैं, repo rate all time high के करीब है, क्या आपको लगता है इनकी यह गारंटियां इस बार पूरी हो पाएंगी?
अब वित्त मंत्री तो शायद खुद सरकार के लिए भी ये गारंटी नहीं मांग सकती बैंकों से कि सरकार को बैंक अपना सस्ता कर्ज देंगे, तो सस्ते कर्ज की विंडो तो अभी बंद है, खिड़की बंद है और शायद इस साल 2024 में बंद ही रहेगी। तो ब्याज दरें कर्ज पर कम होने की गुंजाइश नहीं दिखाई दे रही। छोटे उद्योगों को और भी कोई मॉरिटोरियम या सीधा कर्ज संबंधी सहायता बैंकों से नहीं मिल सकती। बैंकों की तस्वीर अभी हमने चर्चा की है, बैंकों के के बैलेंस शीट पर जिस तरीके का दबाव दिख रहा है, तो छोटे उद्योगों के लिहाज से नीतिगत घोषणाओं का संकेत दिया जा सकता। अंतरिम बजट है, कोई बड़ा डायरेक्ट मदद इस बजट में शायद मिलने की उम्मीद नहीं है।
तो केतन भाई, इस बार आपके लिए शायद ही कुछ बजट में आए, इंतजार कीजिए। ब्याज दरें अपनी ही गति से जब कम होंगी तभी आपको कुछ राहत मिल सकती है। अब फटाफट देखते हैं झटपट खबरें। फाइनेंशियल सर्विसेज देने वाली कंपनी फिडिलाइट ने दो भारतीय स्टार्टअप कंपनियों के वैल्यूएशन में कटौती की। ई कॉमर्स कंपनी मीशो के वैल्यूएशन को पाँच अरब डॉलर से घटाकर चार दशमलव एक अरब डॉलर कर दिया गया और फिनटेक कंपनी पाइन लैब्स के वैल्यूएशन को चार दशमलव सात अरब डॉलर से घटाकर तीन अरब डॉलर कर दिया गया। दूसरी तरफ जापान के सॉफ्ट बैंक ने एक बार फिर पेटीएम में अपनी हिस्सेदारी घटाई है। पेटीएम की तरफ से शेयर बाजार को बताया गया कि सॉफ्ट बैंक ने कंपनी में दो फीसद हिस्सेदारी बेची है। इस ताजा बिक्री के बाद अब पेटीएम में सॉफ्ट बैंक की हिस्सेदारी पाँच दशमलव जीरो सिक्स परसेंट रह गई है। टाटा ग्रुप की कंपनी टाटा स्टील घाटे से मुनाफे में लौटी है। दिसंबर तिमाही के दौरान टाटा स्टील को 522 करोड़ रुपए का मुनाफा हुआ है। पिछले वित्त वर्ष की दिसंबर तिमाही के दौरान कंपनी को 2500 करोड़ रुपए से ज्यादा का घाटा हुआ था। दिसंबर तिमाही के दौरान कंपनी के भारतीय कारोबार में बढ़ोतरी हुई है, जिस वजह से कंपनी का मुनाफा बढ़ा है। हालांकि निर्यात के मोर्चे पर कंपनी को अभी भी चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है। अपने बैंकों और अर्थव्यवस्था को आर्थिक सुस्ती से बाहर निकालने के लिए चीन का केंद्रीय बैंक लगातार कदम उठा रहा है। ताजा कदम में चीन के केंद्रीय बैंक ने बैंकों के लिए रिजर्व रिक्वायर्ड रेशियो को कम करने की बात की, यानी बैंकों को अपने पास कम पैसा जमा रखना पड़ेगा। इस कदम से चीन की अर्थव्यवस्था में एक सौ उनतालीस अरब डॉलर की अतिरिक्त लिक्विडिटी पहुंचेगी। कोई टिप्पणी आपकी?
चीन की तरफ से बाजार को प्रॉप अप करने के लिए, अपने बाजार को को मदद देने के लिए फिर एक बड़े ऐलान बड़े फैसले का ऐलान किया गया। इसके तहत जिस तरह से भारत में सीआरआर रिजर्व रेशियो होते हैं, वैसे चीन ने अपने बैंकिंग क्षेत्र के लिए रिजर्व की रिक्वायरमेंट कम की है ताकि करीब एक ट्रिलियन युआन बाजार में जारी किए जा सके। हम आपको बता चुके हैं कि चीन की सरकार अब अपने फंड से बाजार को सपोर्ट करने की कोशिश कर रही है, लिक्विडिटी बढ़ाकर शेयर बाजार में पैसा पहुंचाने की कोशिश है ताकि बाजार का सेंटिमेंट और कॉन्फिडेंस बना रह सके। चीन की अर्थव्यवस्था का कॉन्फिडेंस टूटा हुआ है, हिला हुआ है। आर्थिक विकास दर पाँच फीसदी से नीचे रहने की संभावना है।
सर, चलते चलते शो तो हो गया, लेकिन चलते चलते इस 500 एपिसोड की यात्रा पर आपकी एक टिप्पणी।
500 एपिसोड लंबा बड़ा नंबर है। हालांकि हम लोग रोज इसको करते हैं तो हमारे लिए एक रोज की रोज की व्यवस्था थी थी रोज इसको लेकर आने का। पर सबसे महत्वपूर्ण बात शुभम ये कि जितना जितना प्रोत्साहन, जितना स्नेह, जितनी जितनी प्रतिक्रियाएं, जितना आशीर्वाद लोगों को से मिला, जितने सवाल हमें मिले, वो Money Central इस शो का आधार हैं। और हमने नियमित ये कोशिश की कि शो को लगभग वैसा ही रखा जाए जैसा हम पहले दिन से लेकर आए। कोई कोई किसी तरीके की बहस नहीं, हम आपको स्पष्ट सूचनाएं और खबरों के भीतर तक ले जाते हैं। और ये शो तमाम विशिष्ट परिस्थितियों के बीच इधर उधर होते हुए भी हुआ। शुभम इसके बारे में आपको बताएंगे। कई जगह से शो एयरपोर्ट से करना पड़ा, कई जगह वॉइस ओवर से करना पड़ा, पर हमने शो मस्ट गो ऑन को को फॉलो हाँ, बना हाँ बना कर रखा।
कि परंपरा को निभाया। बिल्कुल, ना एयरपोर्ट देखा, ना ऑफिस देखे, ना दफ्तर देखे, ना सड़क देखी, जहां जगह मिली लैपटॉप ऑन किया, कभी स्टूडियो, कहाँ स्टूडियो हो ना हो, लेकिन हाँ खबर होनी चाहिए, अपनी खबर, सारी बड़ी खबरें हमारे दर्शकों तक पहुंचनी चाहिए। ये झलकें आप देख रहे हैं कि जिस तरह आज Money9 की टीम ने, Money Central की टीम ने अपना 500वां एपिसोड को सेलिब्रेट किया। चलते चलते मैं आपको दो खास आंकड़े बताता हूं जिससे आप भी गर्व महसूस करेंगे, क्योंकि आप Money Central के नियमित दर्शक हैं। क्या आप जानते हैं आप जैसे कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने Money Central को देखा? अब तक Money Central के अगर व्यूज की बात करें तो 500 एपिसोड पर हमको एक करोड़ नौ लाख चौबीस हजार चार सौ सैंतीस व्यूज मिले। एक करोड़ से ज्यादा व्यूज लोगों ने सिर्फ Money Central को दिए, अपने इस पसंदीदा कार्यक्रम को दिए। इससे जो हम चंक्स निकालते हैं, हाईलाइट्स निकालते हैं, अलग चलाते हैं, उसको तो आप अलग ही छोड़ दिए। ये तो सिर्फ उस शो पर हैं जो पहली बार आप लाइव देखते हैं। इसके अलावा वॉच आवर्स अगर आप देखिए तो 20 लाख घंटे आप लोगों ने हमारे साथ बिताए, हमने आपके साथ बिताए। दो साल की ये परंपरा आप मान लीजिए बावन हफ्ते होते हैं एक साल में, और अगर पांच एपिसोड एक हफ्ते में होते हैं तो करीब 260, 500 एपिसोड है, यानी कि दो साल निरंतर ये शो चला और दो साल में 20 लाख घंटे ऐसे थे जब हम और आप साथ थे। इंप्रेशन की बात करिए तो करोड़ों में है, आंकड़े आपकी स्क्रीन पर है। तो ये यात्रा ऐसी अनवरत जारी रहे, बिल्कुल आप लोगों का सहयोग हमको चाहिए। सर चलते चलते इकोनॉमिकम में इस बार क्या खास है ये और बता दीजिए।
हाँ, इस बार का इकोनॉमिक हम आपको जल्दी सूचित कर रहे हैं क्योंकि लंबा वीकेंड आ रहा है। आ, हम लगातार रेड सी की खबरों पर पर दुनिया के कारोबार में बदलाव की खबरों पर बात कर रहे हैं और इस बार हम आपको बताएंगे कि अगर स्वेज और पनामा के रास्ते लंबे समय तक बंद होते हैं जिसका खतरा है, तो दुनिया कौन से नए रास्तों की तलाश कर रही है। हम आपको उस रास्तों पर व्यापार के नए भूगोल पर ले चलेंगे जो अब खुलने वाला है।
तो इस हफ्ते का इकोनॉमिकम देखना मत भूलिएगा, बेहद रोचक है, बेहद अच्छे किस्से हैं, नई तरीके की बात है। फिलहाल हमें दीजिए इजाज़त, नमस्कार।
पैसे ही का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है, पैसा ही माल है।